में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लोग cbse 2017 में पूछा गया class 10th का एक QUESTION PAPER देखेंगे। क्वेश्चन है, in the given figure A B C D is a rectangle of dimension 21 centimetre into 14 centimetre. जब भी डायमेंशन ऐसे दिया है 21 centimetre into 14 centimetre, 50 centimetre into 30 centimetre, तो जो बड़ा वाला होता है वो लेंथ होता है और वो जो, जो छोटा वाला होता है वो ब्रेथ होता है। बोल रहा है a semi circle is drawn with B C as diameter, find the area and the perimeter of the shaded region. एक रेक्टेंगल है जिसका लेंथ बोल रहा है 21 सेंटीमीटर है और ब्रेथ कितना है 14 सेंटीमीटर है। बोल रहा है कि इसी रेक्टेंगल में एक सेमी सर्कल ड्रॉ किया गया, तो बताना है कि सिर्फ ये शेडेड रीजन का एरिया कितना होगा अगर इस सेमी सर्कल का पार्ट को हटा दिया जाए। इसका मतलब क्या है कि अगर इस शेडेड रीजन का अगर हम एरिया निकालेंगे तो क्या करना पड़ेगा, पहले इस पूरे रेक्टेंगल का एरिया निकालना पड़ेगा, फिर इस पूरे रेक्टेंगल के एरिया में से इस सेमी सर्कल के एरिया को क्या करना पड़ेगा, रिमूव करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, area of shaded region equals to लिखना पड़ेगा एरिया ऑफ रेक्टेंगल। पहले तो पूरे रेक्टेंगल का एरिया निकाल लेते हैं, फिर इस सेमी सर्कल के एरिया को उसमें से माइनस कर देंगे तो मेरा शेडेड रीजन का एरिया आ जाएगा। तो हम जानते हैं कि एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ। ठीक है, ये क्या हो जाएगा, लेंथ इनटू ब्रेथ, इधर ध्यान। और जो सेमी सर्कल का एरिया होगा वो क्या हो जाएगा, सेमी सर्कल का एरिया कितना होता है, पाई आर स्क्वायर, लेकिन one by two pi R square होगा क्योंकि हाफ है ना, तो one by two pi R square हो जाएगा। मतलब इस शेडेड रीजन का एरिया क्या हो जाएगा, एल इंटू बी रेक्टेंगल का एरिया माइनस सेमी सर्कल का area one by two pi R square. Length कितना है बताओ, लेंथ है 21 सेंटीमीटर, ब्रेथ कितना है फोर्टी वन, 14 सेंटीमीटर। ठीक है, माइनस वन बाई टू पाई का वैल्यू कितना होता है twenty two by seven into radius. Radius क्या हो जाएगा, ये जो साइड है यहाँ पे ब्रेथ, यही तो 14 इसका डायमीटर हो गया ना, और अगर डायमीटर इक्वल्स टू है 14 सेंटीमीटर, इसका मतलब रेडियस क्या हो जाएगा, 14 बाई टू मतलब 7 सेंटीमीटर इसका क्या हो जाएगा रेडियस। तो twenty two by seven into seven into seven. ठीक है, अब इसको जब हम सॉल्व करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करने के बाद आ जाएगा 294 माइनस, इसको अगर हम सॉल्व करेंगे ये 7 और ये 7 कट जाएगा, बाकी बच जाएगा, इधर बच जाएगा 77। ठीक है, 2 से अगर हम 11 को भी काट देंगे, टू एलेवन जा और एलेवन सेवन जा 77। आंसर कितना हो जाएगा, 217 सेंटीमीटर स्क्वायर। मतलब इस शेडेड रीजन का जो एरिया है वो आ जाएगा 217 सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि ये एरिया है। अब बोल रहा है कि पेरीमीटर क्या होगा इसका, तो पेरीमीटर के लिए अगर ध्यान से देखें तो पेरीमीटर मतलब क्या होगा, ये रेक्टेंगल का, ठीक है, रेक्टेंगल का यहाँ से यहाँ तक लेंथ और प्लस फिर ये वाला लेंथ भी लेना पड़ेगा। तो पेरीमीटर क्या हो जाएगा, perimeter, perimeter of shaded region क्या हो जाएगा, देखो पेरीमीटर क्या हो जाएगा, पेरीमीटर इक्वल्स टू, देखो ये टोटल ये लेंथ प्लस लेंथ प्लस ये ब्रेथ आएगा ना। और सेमी सर्कल का अगर हम पेरीमीटर की बात करें यानी कि सरकमफ्रेंस, तो वो क्या होता है, पाई आर, पाई आर होता है ना। तो इसका क्या हो जाएगा, टू एल प्लस में बी, क्योंकि ये और ये तो लेंथ है, ये लेंथ ये लेंथ प्लस में ये बी, ठीक है, और फिर उसके बाद ये वाला लेना पड़ेगा। पेरीमीटर का मतलब क्या होता है, area of, sorry length of boundaries, तो बाउंड्रीज तो ये आ जाएगा, इसका आ जाएगा प्लस पाई आर। तो टू एल का मतलब क्या हो गया, टू इंटू लेंथ, ब्रेथ का मतलब क्या हो गया फोर्टीन, प्लस पाई का मतलब twenty two by seven into R क्या है सेवन, ये, ये कट जाएगा, तो पेरीमीटर मेरा आ जाएगा seventy eight centimetre answer. Thank you.